सबसे पहले स्टार्ट करते हैं आज AEW के फुल गियर फुल गियर का जो उनका पीपीवी था उससे। और आज जो है शो के ऊपर पेज ने Saraya ने इतने टाइम के बाद अपना जो इन रिंग रिटर्न है उसको कर लिया। उनका जो मैच था वो था अगेंस्ट डॉक्टर ब्रिट बेकर। अब इस मैच को अगर आप देखोगे तो ये तो नहीं कहोगे कि हाँ कोई बहुत शुरुआत में आके बिल्कुल तबाही वाला मैच दे दिया पेज ने Saraya ने, लेकिन थोड़ा स्लॉपी मैच ही मुझे लगा। लेकिन ये मैच था ऑल अबाउट कि कैसे वो वापस आई अपने रिटायरमेंट से, और क्राउड भी जो है उनके लिए चैंट करा था बहुत ज़्यादा। सब लोग चाह रहे थे कि जो पेज है वो इस मैच में जीते। मैच के एंडिंग में उन्होंने जो अपने मल्टीपल फिनिशर्स लगा के ब्रिट बेकर को पिन कर दिया और इस तरीके से उन्होंने मैच में विक्ट्री ले ली। मैच के बाद वो ट्वीट भी करती है कि कैसे इतने टाइम के बाद उनको जो है रेसलिंग रिंग में आके बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो ये पूरा एक लंबा टाइम है, मुझे याद है मैंने इस वाली चीज़ को भी तब कवर किया था जब पेज ने, ने रिटायर को रिटायरमेंट अपनी अनाउंस करनी पड़ी थी। रिटायरमेंट जब उनकी इंजरी हुई थी तब पता चला था, उसके बाद उन्होंने रिटायरमेंट अनाउंस भी करी थी तब भी याद है। और अब आज जाके इतने टाइम के बाद वो दोबारा से रिंग में आ गई है, देखिए काफ़ी अच्छा लगा। शो के ऊपर मैच जब चल रहा था डेथ ट्रायंगल का, आ, तो उस टाइम पर एलीट और डेथ ट्रायंगल का जब मैच चल रहा था तो FU CM Punk के चैंट बहुत ज़्यादा लग रहे थे, यानी कि क्राउड बहुत ज़्यादा जो है अगेंस्ट था Jon Moxley के, सॉरी CM Punk के। हाँ, Jon Moxley को भी इस, इस तरीके के चैंट लगे, तो उसके बारे में भी थोड़ी देर में बात करेंगे। तो क्राउड ने जो एकदम से टर्न कर लिया CM Punk के ऊपर, स्पेशली वो जो अभी रिसेंट में आ, उनका मीडिया स्क्रम के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर चीज़ें हुई थी उसके बाद से अब तो CM Punk हट ही गए हैं बिल्कुल। इवन जो AEW का गेम है ना उसके कवर से भी CM Punk को हटा दिया। तो आज जो है FU वाले चैंट थे CM Punk के लिए। इसके अलावा गाइज आज शो के ऊपर एक बहुत तगड़ी चीज हुई और वो है AEW का नया वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन। अब तक Jon Moxley के पास चैंपियनशिप थी, लेकिन आज मेन इवेंट के अंदर MJF के साथ उनका मैच था। तो हमने ये देखा कि जो ब्रास नकल है उसका उन्होंने यूज़ किया, रेफरी देखने रहा था, इसका एडवांटेज उन्होंने उठाया, विलियम रीगल ने यहाँ पर जो है मदद की और इस तरीके से जो चैंपियन है नए क्राउन हो चुके हैं MJF। और क्राउड इस चीज़ को बहुत टाइम से होते हुए भी देखना चाहता था। तो ये जो है आज बहुत मेजर चीज़ हुई AEW के फुल गियर फुल गियर PPV से। बाकी जो सारे रिजल्ट्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, लेकिन वैसे मैंने पूरा शो देखा नहीं है, बट डेफिनेटली ऐसा शो है जिसको आप बैठ के देखोगे तो एटलीस्ट रेसलिंग वाइज आप, आप इसको एंजॉय जरूर कर सकते हो। अब हम बात करते हैं स्मैकडाउन की। तो स्मैकडाउन की जो व्यूअरशिप है वो निकल के आ चुकी है और ये पहले से बढ़ गई है। लास्ट वीक की जो व्यूअरशिप थी वो थी 2.114 मिलियन व्यूअर्स, लेकिन इस हफ्ते की व्यूअरशिप हो गई है 2.130 मिलियन व्यूअर, जो कि स्मैकडाउन के लिए अच्छा है। बाकी अभी इसके बारे में ज्यादा बात करने का कुछ फायदा है नहीं। स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन के बारे में आपको पता है रिसेंटली कितने तगड़े तगड़े रूमर्स आ रहे हैं कि वो रेसलिंग के लिए ट्रेन कर रहे हैं, वो तो मैंने आपको दिखाई दिया था। रेसलमेनिया के अंदर ब्रॉक लेसनर को फेस कर सकते हैं, ये हमने रूमर सुन लिया है। अब स्टोन कोल्ड से जाके खुद ही पूछ लिया गया कि क्या चल रहा है तुम्हारा, तुम बताओ क्या सीन है तुम्हारा। तो स्टोन कोल्ड ने बड़ा क्लेवर आंसर दिया इस बात का। वो कह रहे हैं कि तुम स्पेकुलेट तो कुछ भी कर सकते हो, लेकिन मैंने सिंपली अपने आप को मिरर में देखा और मुझे लगा कि मैं अच्छी शेप में, अच्छी कंडीशनिंग में नहीं लग रहा हूं, तो इसलिए मैंने जो है ट्रेनिंग करना शुरू कर दिया। बाकी अगर तुम इसको लिंक कर रहे हो कि हाँ मैं कोई मैच करने आ रहा हूँ या फिर कोई स्पेकुलेशन लगा रहा तो वो तुम्हारे ऊपर है। मैंने सिर्फ अपने आप को मिरर में देखा और इस वजह से जो मैंने ट्रेनिंग है उसको करना स्टार्ट कर दिया है। अब अगर आप बिल्कुल सच्चे दिल से एक सीधा साधा मानुष बन के इस चीज़ को सोचोगे तो आप कहोगे कि हाँ स्टोन कोल्ड तो नहीं आने वाले, लेकिन आपको पता है डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर कितनी ज़्यादा ऐसे ना ये हरामीपंथी चलती है, कहाँ को कुछ और जाता है और होता कुछ और है। तो अगर स्टोन कोल्ड उस वे में कह रहे हैं तो डेफिनेटली ये स्टोन कोल्ड का हमको गुमराह करना है कि अरे इन फैंस को भटका दो और हम जब असली चीज़ करेंगे तो ये देख ही लेंगे। तो स्टोन कोल्ड अगर इस तरीके से कह रहे हैं तो फिर डेफिनेटली कुछ मेजर चीज़ वो जरूर करने वाले हैं। इतनी सारी जब रिपोर्ट्स आ गई हैं स्टोन कोल्ड के बारे में तो मुझे लगता नहीं है कि स्टोन कोल्ड यहाँ पर सच बोल रहे हैं। डेफिनेटली वो ऐसा इसलिए बोल रहे हैं ताकि हम उस डायरेक्शन में सोचें ना, और जब वो चीज़ वो जाके करें तो फैंस इस चीज़ को काफ़ी इंजॉय करें। हम देखते हैं आने वाले टाइम में क्या करते हैं स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन। अब इस साल सर्वाइवर सीरीज के अंदर आपको वॉर गेम्स वाली थीम के साथ जो है पूरा प्रीमियम लाइव इवेंट देखने को मिल रहा है। लेकिन गाइस 2019 में ही Triple H ने इस वाले आइडिया को विंस मैकमैन के सामने पिच किया था कि उनको जो वॉर गेम्स है उसको सर्वाइवर सीरीज के अंदर लेके आना है। रोड डॉग ने इस बात को बताया, जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है, कि इस वाले आइडिया को Triple H उस टाइम पर ही पिच कर चुके थे। हालांकि विंस मैकमैन ने उस टाइम पर इसको कंसिडर नहीं किया। विंस मैकमैन शायद कर लेते उसको, बट किया नहीं। I think road dog यहाँ पर थोड़ा सा बचने की कोशिश भी कर रहे हैं क्योंकि विंस मैकमैन को वॉर गेम्स वाली चीज उतनी पसंद है ही नहीं जितनी Triple H को है, और ऐसा क्यों है मुझे नहीं पता, लेकिन ये स्ट्रक्चर ही अपने आप में इतना कमाल का होता है जब दो रिंग लगी हुई होती हैं और वो भाई अंदर से बंद है तो वो कितना औसम लगता है देखने में। तो अगर Triple H के हाथ में होता तो वो इस चीज़ को मेन रोस्टर में पहले ही लेकर आ जाते, लेकिन जैसे ही Triple H कंट्रोल में आया उन्होंने कहा भैया अब तो मुझे चाहिए वॉर गेम्स, अब तो मैं अपनी मनमानी करूंगा, और वो चीज़ जो है, जो है आपको इस साल के सर्वाइवर सीरीज के अंदर देखने को मिल भी रही है। अब रॉक के बारे में एक अपडेट है और वो ये है कि जेरो न्यूज़ की तरफ से उनके ट्विटर अकाउंट के ऊपर एक टीज आता है जहां पे वो 10 से लेकर काउंटडाउन चल रहा है पूरा वन तक जीरो तक, और यहाँ पे जो रॉक है उसको भी दिखा रहे हैं। तो अब ऑब्वियसली ये उनका साइन है रॉयल रंबल में रॉक के रिटर्न के लिए। बट मैं ये सोचता हूँ कि जेरो न्यूज़ एक ऐसा सोर्स है जो कि चीज़ें बताता है, तो उनकी तरफ से अगर चीज़ें टीज हो रही हैं तो फिर हम इसको क्या ही समझे। लेकिन आपको मैं बता दूं कि इस अकाउंट की तरफ से पहले भी काफ़ी सारे ऐसे टीजेस आ चुके हैं जो कि रियलिटी में भी सच में भी बदलते हैं। तो रॉक का स्टेटस रॉयल रंबल के लिए कुछ तो इंटरेस्टिंग लग रहा है। एक नोट करने वाली बात भी है और वो ये है कि Roman Reigns के पास दोनों चैंपियनशिप हैं, तो अगर ऐसे में डब्ल्यू डब्ल्यू को मैच सेटअप करना है रॉक एंड Roman Reigns, तो रॉक को तो रॉयल रंबल जीतनी पड़ेगी ना फिर, क्योंकि अगर Roman Reigns के पास दोनों चैंपियनशिप है और Roman Reigns को कोई दोनों चैंपियनशिप के लिए चैलेंज नहीं कर रहा, रॉक कर रहे हैं, तो फिर जो बंदा रॉयल रंबल जीतेगा वो क्या मर्डर छीलेगा रेसलमेनिया की नाइट वन पर या नाइट टू के ऊपर? तो डेफिनेटली उसके लिए तो कुछ होना ही चाहिए। तो फिर इससे यही सेंस बन रहा है कि अगर Roman Reigns के पास दोनों चैंपियनशिप है, दोनों चैंपियनशिप के लिए रॉक Roman Reigns को चैलेंज कर रहे हैं, तो फिर क्लियर विनर यहाँ से रॉक ही नजर आ रहे हैं ना अगर डब्ल्यू डब्ल्यू इस मैच को सेटअप कर रही है। तो काफी अजीब सी सिचुएशन है, अभी देखो क्या होता है आगे, लेकिन फिलहाल पहले रॉक कंफर्म हो जाए उसके बारे में फिर हम आगे जाके बात करेंगे। अपडेट एक और यह है Eric Rowan and Bo Dallas के बारे में कि वो जो है रिसेंटली डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ टच में है। आप कोई कंफर्मेशन नहीं कि क्या उन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ कोई डील साइन कर ली या फिर नहीं, लेकिन जो ब्रे वायट है मैं आपको पहले बता चुका हूं, उन दोनों ही मतलब Bo Dallas and Eric Rowan दोनों को ही अपनी स्टोरी लाइन के अंदर देखना चाहते हैं। तो फिर अब ऐसा लग रहा है कि जो थिंग्स है वो और ज्यादा पास आ रही हैं कि आपको वायट सिक्स की वो जो फैक्शन है या फिर जो भी चीज वो है उसका कुछ ना कुछ डब्ल्यू डब्ल्यू दिखाया अपने टेलीविजन के ऊपर, क्योंकि ब्रे वायट की जो स्टोरी लाइन है उसने मुझे लग रहा है कि पेस पकड़ ली है, क्योंकि एल ए नाइट उनको एल ए नाइट उनको अपोनेंट मिल चुके हैं, उनको <laughs> उन्होंने जिस तरीके से इक्विपमेंट्स के नीचे बिल्कुल दफना दिया था, तहस नहस कर दिया था, तो अब थोड़ा सा एक जान आई है ब्रे वायट की स्टोरी लाइन में, जो कि पिछले कुछ हफ्तों से मुझे ऐसी मरी हुई से नजर आ रही थी। एंड हो सकता है बहुत जल्दी ये जो है आपको देखने को मिल भी जाए बो डैलस एरिक रोवन, क्योंकि ये डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ रिसेंटली टच में आए हैं। ऑस्टिन थियरी के कैरेक्टर में चेंज करके डब्ल्यू डब्ल्यू ने एकदम तालियां तालियां बजाने वाला काम किया। तो ऑस्टिन थियरी ने एक ट्वीट भी किया जो कि आप देख सकते हो, यहाँ पर उन्होंने ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर बना दी है जो सेथ रॉलिंस के ऊपर उन्होंने अटैक किया था यूएस चैंपियनशिप को उठा के, और वो कैप्शन यहाँ पे बड़ा इंटरेस्टिंग लिखते हैं, more alive than I have ever been. मतलब वो बताना चाह रहे हैं कि कैसा वो पहले, मतलब सिर्फ इस कैप्शन का मतलब ये है कि पहले से बेटर है वो अपने आप को फील कर रहे हैं। एंड uh, मुझे भी डेफिनेटली यही लग रहा है, क्योंकि ऑस्टिन थियरी का कैरेक्टर पहले कोई बेकार नहीं था, वो लगता था कि इसमें पोटेंशियल, लेकिन अब उस पोटेंशियल पर पोटेंशियल को वो उस पीक पर ले जाने के लिए जिस ट्रैक का यूज उनको करना था, शायद अब उस ट्रैक के ऊपर वो अपनी गाड़ी को लेकर आ चुके हैं। तो आने वाले हफ्तों में ऑस्टिन थियरी के साथ क्या होने वाला है, specially US championship US champion Seth Rollins को, को उन्होंने जैसा निशाना बनाया है, शायद वो चैंपियनशिप के लिए भी जा सकते हैं, और अगर चैंपियनशिप के लिए जा रहे हैं तो चांसेस हैं कि वो चैंपियनशिप सेथ रॉलिंस से लूट भी ले, क्योंकि अब शायद Triple H को भी ऑस्टिन थियरी को देखने में मजा आ रहा है, स्पेशली इस वाले कैरेक्टर के साथ में। केविन ओवंस ने अपना मस्त रिटर्न किया स्मैकडाउन के एपिसोड में और इसके ऊपर उन्होंने रिएक्ट भी किया है। आप लोग देख सकते हो केविन ओवंस का ट्वीट, वो तो सबसे पहले यहाँ पर thank you कहना चाह रहे हैं और फिर ये भी कह रहे हैं कि जिस तरीके से तुम लोगों ने रिस्पॉन्ड किया मेरे रिटर्न पर, भाई तुमने मुझे कितना मिस किया, फिर उसके लिए जो है ट्रूली हम्बलिंग वाली फीलिंग दे रहे हैं। और फिर ये भी कहते हैं कि जो मैंने रिटर्न किया ना, ये मेरी करियर हाईलाइट होगा एक, मतलब ये इस, इस चीज़ को काफ़ी अपने स्पेशल मूवमेंट्स में केविन ओवंस रख रहे हैं। और वो ये भी कह रहे हैं कि मेरे पास जो भी कुछ होगा जितना मैं कर सकता हूँ तुम्हारे लिए वो मैं करूँगा एवरी सिंगल टाइम। क्लियर पता लग रहा है कि एक टॉप बेबी फेस की तरह यहाँ पर केविन ओवंस लिख रहे हैं, क्योंकि अगर आप उनको पहले भी पास्ट में ट्विटर पर फॉलो करते हो तो उनके ऐसे ट्वीट्स भी आते हैं जो कि उनका हील वाली साइड दिखाते हैं, जब वो हील रोल प्ले करते हैं। तो यहाँ पे ऑल आउट डब्ल्यू डब्ल्यू गई है केविन ओवंस को एक प्योर बेबी फेस सुपरस्टार बनाने के लिए, और वैसे भी ब्लड लाइन के अगेंस्ट में उतारा है तो काफी सेंस बनता है कि वो एक बेबी फेस ही होंगे, क्योंकि पूरी टीम बेबी फेस ही है। अब कितना इंपैक्ट क्रिएट करते हैं Kevin Owens at War Games Survivor Series के मैच में, वो हमको सर्वाइवर सीरीज में पता चलेगा। हो सकता है सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस आपको केविन ओवंस की लग जाए। और गाइस हम चलते हैं हमारी आज की नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ, और स्मैकडाउन के एपिसोड की बात है जो हमने फेस ऑफ देखा था, kind of face to face देखा था केविन ओवंस और सैमी जेन का। पॉसिबली इसी वाली चीज को डब्ल्यू डब्ल्यू रिक्रिएट कर सकती है उस मोमेंट पर जब सैमी जेन का होगा हील टर्न, या फिर हील टर्न क्या face turn against Roman Reigns. अब आपको पता है ये चीज के रूमर्स तो कितने टाइम से चल रहे हैं कि सैमी जेन का एक ना एक दिन तो टर्न होना ही है, जो कि हमको पता है ऑब्वियस ही है। जैसे कि हर किसी की डेथ है उसको कोई बदल नहीं सकता, वो होनी है, वैसे सैमी जेन का जो टर्न है वो Roman Reigns के ऊपर होना है, उसको कोई नहीं बदल सकता। तो पॉसिबली ऐसे ही एक मोमेंट होगा जैसे हमने स्मैकडाउन पर देखा था जब Kevin Owens and Sami Zayn आमने सामने होंगे और Roman Reigns भी होंगे। अब इस टाइम पर तो सिचुएशन अलग थी, सैमी जेन ने Roman Reigns के फेवर में काम किया डिस्ट्रैक्ट करने के लिए, लेकिन जिस टाइम पर सैमी जेन को टर्न करना होगा Roman Reigns के ऊपर तो वो केविन ओवंस को ज्वाइन करेंगे जो कि एक प्योर बेबी फेस है। और इस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू पॉसिबली सेटअप करने वाली है सैमी जेन को अगेंस्ट द ब्लड लाइन. और क्योंकि जब वो सैमी जेन अगेंस्ट होंगे ब्लड लाइन के तो बहुत बड़ी गलती होगी सैमी ज़ेन की कि उन्होंने अपने साइड में कोई बैकअप्स नहीं रखे हैं उनकी बैक को देखने के लिए। तो फिर केविन ओवेंस एंड कंपनी, इससे बेटर और कोई चीज़ हो नहीं सकती है। शायद इसीलिए जो मोमेंट है आपको स्मैकडाउन के एपिसोड में देखने को मिला, जो सैमी ज़ेन और केविन ओवेंस सामने सामने आए थे कि इसको दोबारा से डब्ल्यू डब्ल्यू रिक्रिएट तो करेगी लेकिन एक ट्विस्ट के साथ में, और जब वो ट्विस्ट आएगा तो सैमी ज़ेन हो जाएंगे ब्लड लाइन से अलग। बट मैं होप करता हूँ डब्ल्यू डब्ल्यू से कि वो चीज़ अभी इसको जल्दी से ना करें। वैसे अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो like share subscribe notification bell को ऑन कर दो and see you guys in my next video.